कि नमस्कर दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे हैं कि सामाजिक एवं राजनेतिक जीवन दो के बारे में जो आपकी सामाजिक एवं राजनेतिक जीवन दो के नाम से सेकें के नाम से जो बुक से उसी को देख रहे हैं लोग तो इसमें एक चैप्टर हम लोग खतम कर चु स्वास्त में सरकार की भूमिका, स्वास्त में सरकार की भूमिका, याद रखना है आपको, कि चाहे वह आपकी कच्छा-चेट वी की NCEIT हो या पर साथ वी की, यह सभी आपको एक ही जगह में लेंगी, वह है आपकी अपनी प्लेलेस्ट सूची NCEIT और कवरेज के नाप से, ती में लोगों की यह पिक्चा रहती है कि सरकार उनके कल्याण के लिए कारी करें यह सिक्छा स्वास्त रोजगार पिदानकर में ग्रह निर्बाड सड़कों के विकास तथा बिजली आधी उपलग्द कराने की माध्यम से हो सकता है इस अध्याय में हम स्वास्त के अर्थ और सिस स्वास्त आखिर होता क्या है स्वास्त है क्या आखिर स्वास्त के वारे में हम अनेक पकार से सोच सकते हैं स्वास्त का अर्थ हमारा बीमारियों और चोट आधी से मुक्त रहना है लेकिन स्वास्त केवल बीमारियों से संब्धित नहीं है आपने ओफिक्त कोलाज कोलाज मे से केबल कुछ स्थितियों को ही स्वास्थ से जोड़ कर देखा हुआ प्रया हम द्यान नहीं देते हुआ हैaurais्ट हर स्थिति का समन्द स्वास्थ से है बीमारी के अलावा हमारे लिए न कार्णों पर भी विचार करना अवसक है जो हमारे स्वास्थ पर प्रिभाव डालते हैं ओधारण के लिए यदि लोगों को पीने के लिए स्वैक्ष पानी और पिदूसन मुक्त वातावर्ण मिले तो बे सामाननता स्वास्थ रहेंगे दूसरी और यदि लोगों को भरपेड भूजन ना मिले अत्वा उन्हें घुटन भरी खौस्था में रहना पड़े तो उनके बीमार पढ़ने की संभावना अधिक है हम सब चाहते हैं कि हम जो भी कार करें चुस्ती से और उचे मनोगल के साथ करें स्वास्थ और आकर्वन रहना चिंता ग्रस्थ होना लंबी समय तक टरे सह में रहना स्वास्थ जीवन के लक्षण नहीं है हम सब को तनाव मुक्त और विसंद रहना चाहिए हमारे जीवन के इस सब भी पहलू स्वास्थ के से बात करते हैं भारत में स्वास्थ सेवाएं आ संसार भर में भारत सरवादी चिक्षा महाविद्याल हैं यहां सबसे दिख डॉक्टर तेयार किये जाते हैं लगबख हर बरस 15,000 नई डॉक्टर रेवगुता पराप्त करते हैं भारत के अधिकार डॉक्टर सहरी छेत में वस्ते हैं ग्रामीड ग्रामबासियों को डॉक्टर तक पहुचने के लिए लंबी दूरी तैय करनी वड़ती है ग्रामीड चेत्रों में जन संख्या के मुकाब्ले डॉक्टरों की संख्या काफी कम है और है भी तो यहां जोला चाप डॉक्टर पिछली वरसों में स्वास्त सेवाओं की सुग्धा में काफी बिद्धी हुई ह 1950 में भारत में किवल 277 अस्पताल थे सन 1991 में 11174 अस्पताल थे और सन 2000 में यह संख्या बढ़कर 18218 हुई भारत में करीब 5 लाख लोग पिती वर्ष तपे देख यानि की टीवी से मर जाते हैं सुतंता प्राप्ती से अब तक इस संख्या में कोई परिवतन नहीं हुआ हर बर्ष मलीरिया के लगवां 20 लाग मामलों की रुपोर्ट प्राप्त होती है यह संख्या कम नहीं हो रही है भारत में विदेशों से बहुत बड़ी संख्या में इलाज करा नहीं तो चिकिस्सा परेटक आते हैं विवपचार के लिए भारत में कुछ ऐसे अस्पताल हो जाते हैं इनकी तुल्ला संसार के सरवसिष्ट अस्पतालों में सिक्की जाती हैं हम सब को पीने का सोक्ष जल उ पेट की कीड़े हेवे टाइडिस बारत विश्व का दवाईयां निर्मीद करने वाला तीसरा बड़ा देश है यहां से भारी मात्रा में दवाईयों का निरयात होता है भारत के बच्चे समस्त बच्चों में से आधों को खाने के लिए फर्याप बोजन नहीं मिलता है वे अलग पोसन के सिकार रखते हैं कि बीमारियों से बचाओ और उनके उप्चार के लिए हमें उचिस स्वास्त सेवाएं चाहिए जैसे कि स्वास्त के अस्पताल परिक्षणों के लिए प्रयोप सालाएं इम्बोलेंस की सुगदा ब्लेड आधी ब्लेड बेंक आधी जो जीज सब्सक्रार की जरूरत है जो पनावस्ते शिंद रोफ की सजसरा कर सके और इलाज कर सके मरीजहों के लिए हमें आवस्ति गवाईयां को चाहिए जब हम वीवार होते हैं तो अपने इलाज के लिए हमें इन वाज्वतिश्त की ज़रूरत बड़त है यह ऐसे चिक्ष सालाय और स्वास्त केंड हैं जिने सरकार चलाती है सरकार अपनी जनसंख्या की बड़ी भाग की देज़वाल करना में समर्थ है जो सेक्डों और हजारों गाओं में फैली हुई है इस विसम विसे पर हम बाद में एक दिक विश्तार से पड़ेगे साथी चिक्षा विज्ञार में बहुत आसाथ में पेगिती हुई है जिसके जलते दिसमें लाज की नहीं नहीं तक्नीकी उबिदियां और लब्दें पिर भी दूसरा इस्तम दिखाता है कि हमारे देश में स्वाष्ट की इस्तिती कितनी खराब है उप्यूक शकारात्मक विकास के बादी हम जन्ता को उचिछ स्वास्त सेवाये देने में आसमर्थ है यह बेउद्धावास जित्ती है जो हमारी आपेक्छाओं के विब्रीद है हमारे देश के पास पैसा है ज्ञान है अनुभवी बैखती है फिर भी हम सबको आवस्यक स्वास्त सेवाएं देने में आसमर्थ है हम इस सद्याय में इसके कुछ कारणों को जनेगी सरकारीयस बता लों मैं देख लिजिए इसी तरह तो लगी रहती है देखा होगा आपने बात करते हैं हाकिम सेख की कहानी के बारे में हाकिम सेख पश्यमंगाल खेद मजदूर समती है के एक सदस्य जो बच्चा मंगाल में खेदी हार मजदूरों का एक संगत है 1992 में एक साम बिच्चलती टेंड में से गिर गए और ने सिर में गंभी चोट आई उनकी हालत बहुत नाजुप थी उन्हें तुरंत इलाज की आवस्टता थी उन्हें कोलकाता की सरकारी एस्पताल में ले जाया गया लेकिन उन्हें भरती करने से मना कर दिया गया क्योंकि वहां कोई विस्तर खाली नहीं था दूसरे अस्पताल में आवस्टत सुगदा है और उनके इलाज के लिए जरूरी बिसेशक नहीं थी इस पिकार अंतिम अतेंद गंभीर हालत में उन्हें 14 गंटे के अंदर सरकारी अस्पतालों में ले जाये गया किन्तु किसी ने भी उन अस्पता कर दिया था उनके उपेक्छा पूर्वेय से नहाराज और शुब्द होका हाकिम से पीवी की एम एसके ने कोड में मुकंदमा दायक कर दिया तो इस कहानी का उद्देश समझे आप कि अपने देश की जो विसरकारी अस्पताल है उनकी एक सच्चाई बया करती है मतलब अकीगत बता रही है कि इस तरह चलता है हमारे देश का सिष्टम अस्पताल का जो भी है एक बात करते हैं आंगे एक एलाज का ख़श अमन और रंजन अच्छे मित हैं रंजन का परिवार साधन संबन है जबकि अमन के पिता माता पिता जैसे तैसी गुजारत करते हैं अरे अमन बड़े दिनों बाद मिले कैसे हो मुझे वाइरल उखार हो गया था और अस्पताल जाना पड़ा अच्छा मुझे भी वाइरल हो गया था मैं इसी तुम्वार से स्कूल आ रहा हूं मेरे डेडी कि सब्सवे के नए अस्पताल में डॉक्टों को दिखाने ले गया वहां बहुत अच्छा लगा अस्पताल की बिल्डिंग ऐसे चकाचक दिखती थी कि मुझे लगा कोई पांच सितारा होटल है डेडी कर रहे थे कि यह एक प्राइबेट अस्पताल है और बढ़िया से बढ़िया सुगदाएं या बिलती है यह है आपका अमन बोल दाए रि जगमग जगमग था यह अमन बता रहा है ठीक है डॉक्टर ने मुझे बहुत से परीक्षन करवाने को कहा परवास तो सब लोग दोस्तों की तरह बात कर रहे थे एक महला ने जाच के लिए मेरा खून लिया उसने बातों बातों में खूब मजा किया मुझे दर्द का पता नहीं चला अमन बोल गाए जब सारी परिक्षणों की नतीज़े आ गए तो हम वाफिस डॉक्टर के पास गए उन्होंने नतीज़ों को देखा और कहा है सब कुछ ठीज़े मुझे से बायरल गुआ है उन्होंने कुछ दवाईयां लग दी और आराम करने को खा क्या तुमन लिए यह सफेद बाली सोने से पहले यह सरीर के दर्ज के लिए और यह सीरव घबराव नहीं बढ़िया स्वादेश का दनबाद डॉक्टर मुझे तो अभी सिफ्टेख लगने लगा है यह अमन बोलगा है यहां आप लोगों को बताने की कोसिस के लिए कि प्राइबेट ज अब से जानदा पैसे लिए जाते हैं या जो घर से संपन्न है पैसे वाले हैं वही प्राइबेट डॉक्टरों के पास जा सकते हैं तो प्राइबेट और सरकारी अस्पतालों में अंतर बताये जा रहा है कि अगर आप सरकारी जाओगे अस्पताल में तो वो डाप के बगा अच्छे से बात भी नहीं करेंगे अरे हर जगे देखा होगा आगर आप संपन हैं आप तागत बने तो आप हर जगे अपना बनाई ही लेंगे अपनी विवस्ता पिर चाहिए आप लोग उने बैंकों में देखी हो वहां आप लेक आगर आप गरीब हैं या आसामान मतलब ठी जड़ा है और आप अग्या ओगार्णियर्ट में लगए रहेंगे बात में मौलूग चला कि आपका नम्मर आया तक सरवर खराब पता निए क्या क्या खराब हो जाता हूँगा तो इही आसामान्ता को दिखा रहा है किस तरह आसामानता है कि तुमिए सारी बात तों बताने यतना अच्छा तो नहीं था पहले तो अब्बा मुझे लेगी नहीं जाना चाहते थी क्योंकि इसमें समय बहुत लगने वाला था और सच में कितना ज्यादा समय लगा हमें एक बड़े से सरकारी हस्पिताल में गए हमें OPD काउंटर पर एक लंबी लाइन में इंतजार करना मेरी यह तबीयत इतनी खराब हो रही थी कि मैं पूरे समय अभबा के सारे टिका रहा हूं जब हमारी बारी आई तो डॉक्टर ने मेरी जाच की और खून की जाच कराने के लिए कहा इसके लिए हमें एक और लंबी लाइन में खड़े होना पड़ा जहां जाच के लिए खून की जाच का नतीजा मिला फिर हम बापिस अस्पता लेगें इस दिन वहां कोई दूसरा डॉक्टर बैठी थी मुझे इसका OPD कार्ड दिखाओ खून की रिपोर्ट जल्दी करओ इसे वाइरल हुआ है कोई फरकर की बात नहीं है बुखाद उताने की गोली की है गोली इसे देनी है बस और कुछ नहीं मेरे अस्पताल था तू बहुत बढ़िया और उन्होंने मुझे जादा दबाईया देदी और मेरे इलाज में जानदर खरच होगा अच्छा मेरे इलाज में तो जानदर खरच नहीं हुए रन्यन हो रहा है तो आप लोगों ने आसमानता देखी होगी कहानी के जरी यही ती ही आगया हुग है कि जो भी आपकी NTA आटी बुक्स है आपका बीस मलबूत करने के के जिसतरे नी यू नीवरी जाती है मंकर बनाने इस धीए यही बनने के लिए कि आपका थी कि योकि यूबाक करते हैं हैं आगे सर्वम्जनिक और नीजी स्वास्त सेवाऊं के बारे में वो फिभ कहानी से आप समाघी गए हूँगे कि हम स्वास्त सेवाऊ को 2 मोटी वरको में बाट सकते हैं एक सारोजनिक स्वार्शत सेवां रहे हैं सारोजनिक स्वार्शत सेवां के स्वार्शत के हैं यह जो सरकार द्वरgor चलाई जाती हैं एक कहारे जुड़े होए है जिससे एक शहरी गरामीड itionally दौन छेत्रों का को सुगधाय पिदान करते हैं और सभी बीमारियों साधान से लिकर विसेस देखवाल की जरूरत वाली बीमारियों का इलाज करते हैं ग्राम इसकर पर एक स्वास्त कहंद होता है जहां फ्रेया एक नरस और एक ग्राम स्वास्त से बख रहता है इन्हें सामान बीमारियों के एलाज के लिए पित सीख्षण दिया जाता है और बेपरात्मिक स्वास्थ केंद के डॉक्टरों की देखरेंग में कार करते हैं ग्रामीड छित में ऐसा केंद के जरूर्दों को पूरा करता है। जिला इस्तर पर जिला अस्पताल होता है जो इन सभी स्वास्त के इंदों की देखवाल देखरिख करता है बड़े सहरों में कई सरकारी अस्पताल होते हैं जैसे एक वह था जिसमें अमन को ले जाया गया था और ऐसे भी प्रिशिष्ट सरकारी अस्पताल हैं जिनका जिक हाक सब्धित की कहानी में हुगा था कि इस स्वाश्ट सेवाओं को कई कारणों से सार्वजीनिक कहा जाता है सरकार श्रकार ने सबीन अंग्रेकों को सल्षांत सेवाएं ब्यदान करने की बचन बद्द्दता को पूरा करने के लिए एस다 तथा स्वास्त के इंद इस्थापित किये इन सेवाओं को चलाने के लिए धन उस पैसे से आता है जो लोग सरकार को टेक्स करूम में देते हैं इसलिए सुगधाय सब के लिए हैं सार्वजिनिक स्वास्त व्युस्था का एक मत्पूर्ण पहिल में जिसका अच्छी स्वास्त सेवाएं निसल के और बहुत कम कीमत पर देना हैं जिससे गरीब लोग भी इलाज करा सकें स्वास्त सेवाएं अन्न मत्पूर्ण कारें बीमारियों जैसे टीवी मलेरिया पीलिया दस्तलगना हैजरा चिकन मुलिया आधी को फैलने से रोखना इसकी विवस्ता सरकार को करना पड़ेगा कि चित के सभी लोग अपने कूलों वाग घरों की चतों पर आधी पर पानी इकत्तित ना होने देगा कि हमें सरकार को कर क्यों देना चलिए देगें सरकार कर से प्राप धन का उप्यूप विभीन पेकार की सारवजिनिक सेवाओं को मुहया करवाने में खैज करती है जिससे सभी नाग्रेखों को फायदा होता है पिती रख्चा पूलिस नयाएक विवस्तार राजमर्ग इत्यादी कुछ सेवाओं से सभी नाग्रेखों को लाब होता है अरंधा इन सेवाओं की वेवस्ता सवयन नाग्रेख नहीं कर सकते हैं करों से ही कुछ विकास आत्मक कारिकरम सेवाएं उपलब दोती है जैसे स्याग सिक्षा स्वास्त रोजगार सामाजी कल्यान उन्मनलों में रात और पुनरबात के लिए भी किया जाता है अन्तिक्ष प्रमालू एवन पिच्छे पास्थूं से संब्दिक कावक्रम को हको भी करां की द्वारा प्राप्त राजस से ही चलाया जाता है सरकारखतंतोर से गरीवों को सेवाय पतार घिया एव भी बाजार से नहीं खेरीदबाते हैं इसका यकोधारण स lays्थ संभ्म ok सेवा हैं हाकिम सेव के पिकरन को पुनायाद करें क्या आप जानना चाहेंगे उनके मामली में कूर्ट ने क्या नेड़े दिया हमारी समिधान के अनुसार लोगों के को सुनिष्चित करना और सब को स्वास्त सेवाएं पिदान करना सरकार का बरात्मिक उद्देश है सरकार को हर व्यक्ति के जीवन के अधिकार की रक्षा करनी और अधालक ने कहा कि हाकिम से कुछ जिन कटना यह उसे गोजरना पड़ना उसमें उनकी जान भी जान सकती थी यदि कोई अस्पतार समाई पर व्यक्ति कोई इलाज नहीं पदान कर पाता तो इसका तात्पर है कि उ सरकार का एक करतब है कि वह मरीजों को आवस्तिक सुद्दाएं स्वास्थ सिवाएं देने जिसमें आकसमें के इलाज की सुद्दा भी सम लेतों अस्पताल उसके उनके स्वास्थ संबंदी करमचारियों को आवस्तिक इलाज बिनान करने की जिमेदारी पूरी करनी चाहिए कई सरकारी एस्पतालों ने हाकिम सिख का इलाज करने से मना कर दिया था इसलिए अदालत नहराज सरकार को निदेज दिये कि वह हाकिम सिख द्वारा इलाज पर बैग किये है पूरे खरच का वुक्तान करें निजी सेवाओं की बात करते हैं अब हमने बात कर लिए पर लिसारोजनिक सेवाओं अब निजी हमारे देश में कई तरह की निजी सेवाओं स्वास्ति सेवाओं पाई जाती है का ब्रभी संख्या वे डॉक्टर अपनी दवा खाने चलाते हैं ग्रामीर चेतारो में 50 गचिस सभेवसाई है मिलते हैं सार्जरी चेत्रों में बरी संख्या में डॉक्त हैं जिनमेंसे बहुत से बिसेशंग की सेवाएं प्रदान करते हैं निजी रूप से चलाय जा रहे हैं या स्पताल मल्ब नर्सिंग होम भी हैं। काफी संक्या में प्रियोग साला हैं जो परीच्चन करती हैं बविस्ष्ट सुभधाय उप्लाद कराती हैं। एक्तरे अल्टासाउं आधी। ऐसी दुखाने भी हैं जहां से हम दवाईयां खरीचते हैं। जैसा कि इनके नाम से ज्यात होता है निजी स्वास्त सेवाओं पर सरकार का सौमित तथा अत्वा नियतर नहीं होता है। सारुजनेक स्वास्त सेवाओं के विख्ली इन निजी स्वास्त संस्थाओं में मरीज्यों को हर सेवाओं के लिए बहुत धन बै करना पड़ता है। आज निजी स्वास्त सेवाओं चारों और फ्यली दिखाई देथी ह। अब तो बड़ी-बड़ी कंपीनियां। अस्पताल भी चलाती है। कुछ कम्पनियां दवाईयों को बनाने और बेचने में भी लगी हैं, सहरों के कौने कौने में दवाईयों की दुकाने देखी जा सकती है। बात करते हैं स्वास्त, सेवा और समानता, क्या सब के लिए परयाफ्त स्वास्त सेवा उपलब्द हैं। हम भारत में ऐसी इस्तिती का सामना कर रहे हैं, जहां निजी सेवाएं तो बढ़ रही हैं, परन्तु सारवजिनिक नहीं, ऐसी दसा में लोगों को मुक्ता निजी सेवाओं की उपलवद हो पाती हैं, यह सहरी चेत्रों केंद्रे थे, इन सेवाओं का मूल भी अफेक्चा के अधिक रहता है, दवाईयां महेंगी होती हैं, बहुत से लोग उन्हें खजिन्ने में समर्थ नहीं होते हैं, इसलिए जब परिबार में बीमारी होती है, तो उन्हें रिड लेना पड़ता है, कुछ निजी सेवाएं अधिक कमाने के लिए प्रयार ऐसे कारियों को प्रोसा इंजेक्शन या से लाइन आदी की सलाय देते हैं, जबकि साधान एलाज भी परयाप्त हो सकता है, बारतिय आयू विज्ञान परिशत का आयू विज्ञान नैतिक सहता कहता है, जहां तक संभव पिते चिकिस्सक को औस्दों के जैनरेक नामी उप्चार परची में लिखने चाहिए, सुनेश्चित करना चाहिए कि यह युक्ति युक्त और उप्युक्त रूम में होती है, अब तो आपके यहां जैनरेक दवाई भी आने लगी है, वह बहुत सस्ती है, तत्त यह है कि आंगे बात करते हैं कि तत्त है है कि जनसेंख्या के 20-30 सल लोग भी बीमारी के दोरान आवसक दवाईयों को खरीब में सक्च में, बे लोग भी जिने हम गरीब नहीं समझते हैं, दवा सम्बंदी खर्चों को उठाने में कटनाईयों का अनुभव करते हैं, यह कद्धन में पाया गया कि जो लोग अस्पताल में किसी बीमारी या चोट लगने के कारण भरती होते हैं, उनमें से 40-30 सक लोग खर्चों का अगुकतान करने के लिए पैसे उधार लेते हैं, या अपनी को संपत्ती बैस देते हैं, गरीब लोगों के लिए परिवार में हर बीमारी चिन्ता और मुसीबत का कारण बन जाती हैं, इससे भी बड़ी बात या हैं कि ऐस अगरीब लोग पहले ही पोशन की कमी का सिकार होते हैं, ये परिवार उतना भोजन नहीं खाते हैं, जितना उन्हें खाना चाहिए, उन्हें जीवन की आदार गूत आवसकता हैं, जैसे पानी का पानी घर के लिए परियाप जगए, साब बाता बन तक उपलब्द नहीं हो पाता है, और इसलिए उनके बीमार परने की संभावना अधिक रहती है, बीमारी पर होने वाले खर्श से उनकी हाल और खराब हो जाती है, कभी-कभी केवल पैसा ही लोगों की बेहतर इलाज में बाधक नहीं होता है, उधारन के लिए महलाओं को तुरंत इलाज के लिए ड क्या किया जाना जा सकता है, इसमें कोई संदे नहीं है, कि हमारे देश में लोगों के स्वास्त की दिशा अच्छे नहीं है, यह सरकारी का उप्तरदायत है कि वह है अपने सब नागरेकों को, विसेश कर गरीबों और सुख्दा हीनों को गुडात्मक अधना ही स्वास्त सेवाओं के उपर भी, इसलिए लोगों के स्वास्त की दिशा, दिशा, सुधारने के लिए दोनों पठ्चों पर कार करना चाहिए, ऐसा करना संभा हो है कि अंगले प्रिट पर दिये गए उधारन के दिखिए, केरल कार्वा, 1996 में केरल सरकार ने राज में कुछ मत्पूर परिव्यतल किये, राज के पूरे बजट का 44,000 पंचायतों को दे दिया गया, इससे पंचायतें अपनी आवसकताओं को युजनाबद कर उनकी पोज़ती कर सकती थी, इससे गाउं के लिए पीने का पानी, आहान, औरतों के वि पूचित विवस्ता सुनेशित करना संबह हो सका, इसके फल सोरोग चल वित्रण, विवस्ता की जाच की गई, इसकूलों और अंगनबाडियों के काम को सुनेशित किया गया, गाउं की विस्स समस्याओं पर ध्यान दिया गया, स्वास्त के इंदों में भी सुधार किया गय इन समस्याओं को दूर करने की आवसकता है कुश्टारिका का तरीका कुश्टारिका को मद्द अमेरिका का सबसे सौस्ट देश माना जाता है इसका मुक कारण उनके सम्मिधान में नहित है कई बरसों पहले कुश्टारिका ने एक बहुत मत्कून नेड़ लिया कि बिदेश में सैना नहीं रखेंगे इससे उन्हें सैना पर वैय किये जाने वाले धन को लोगों की सिक्षा, सौस्ट और अनाधारवू जरूरतों पर खर्ट करने में मदद मिली कुश्टारिका की सरकार मानती है कि देश के विकास के लिए देश का स्वास्त होना जरूरी है इसलिए अपने देशवासियों के स्वास्त पर बहुत ध्यान देती है कुष्टारिका की सरकार अपने सभी निवासियों को स्वास्त के लिए मुल्भू स्विवाएं बसोविदायें देती हैं पीने का सुरक्षित पानी, सफाई, पोसन और आवास स्वास्त की सेवाँ सिक्षा को बहुत महत्पूर माना जाता है सभी इस तरहों पर स्वास्त, समंदिज्ञान, सिक्षा का एक जरूरी भागया तो यह था आपका दूसरा चेक्टर, क्या था, स्वास्त में सरकार की बहुमिका देख लिया समिनार का एक मत्पूर हिस्सा कहता है कि पोसाहर इस्तर और जीवन इस्तर को उंचा करने तथा लोग स्वास्त की सुबदाय करने का राज़का करता है यह आपके कुछ अभिहास के लिए कुश्टेंस दिए गए पीडिया आप टेलीगराम पर डाल दी गए है अब कुछ सब्द इसमें संकलन दिए गए वो लोगोंने कुछ सब्दे देखें उनकी परिवासा देख लेते हैं वैसे तो हम लोग देख चुके हैं फिर भी आपको एक निसकर्स के तौर पर बताने इस पाइट अध्याय का क्या निसकर्स है सारवजनेक सारवजनेक वह सेवा याकार है जो देख के सभी लोगों के लिए है और मुक्रोग से सरकार द्वारा आईवजित किया जाता है इसमें स्कूल अस्पतार टेलीफोन सेवा आधी सामल है लोग इन सेवाओं की मांग कर सकते हैं और यदि संस्थाय ठीक से काम नही यह बेवेदेशी परयाटक हैं जो इस देश के उन अस्पतालों में अपना इलाज कराने के लिए विस्षिस रूप से यहां आते हैं जहां उन्हें अपने देश की तुला में बहुत कम मूल पर विस्षिस तरिये सुविदायें प्राप्त हो जाती है फिर आपका हैं यह बेवीमारिया हैं जो एक दूसरे से दूसरे वेक्ति वो कई माद्रहों से माद्रमों से सज्चाडित हो जाते हैं जैसे पानी भोजन हवा इत्यादी ओपीडी यह आउट पेसेंट डिपार्टमेंट यह बाहरोगी विवार का संच्छित रूप है अस्पाताल में कि प्रभावित करने वाले नेतिक सिद्धान पर आपका जैनेरिक नाम दवाओं के रसाइडिक नाम है बेदवाओं दवाओं दवाईयों मैं प्योग सामक्रियों की पहचान करने में मदद करती हैं विविस्त इस्तर पर मानतप रात धारन के लिए ऐसी टाइल साली सैली एसेड एस्परेंट का जैनेरिक नाम है तो यह आपका दूसरा चप्टर खतम हो गया है तीसरे चप्टर में हम लोग बात करेंगे राज्यस साशन कैसी काम करता है आखिर राज्यसाशन आपका कैसी काम करता है